सबी मेरे मेडिया के दोस्तों हम एक आज ब्लैक पेपर अगेंस दी गौवर्मेंट निकाल रहे हैं क्योंकि वो हमेशा अपनी बात को पार्लमेंट में जब रखते हैं तो बार बार अपनी कामियाबों को सुनाते हैं और उनके फेलिवर्स को छुपाते हैं और जो हम उनके फेलिवर्स के बारे में भी जब कहते हैं तब भी हमको उतना उसको महत नहीं दिया जाता है तो इसलिए हमने सोचा कि एक ब्लैक पेपर उस इस सरकार के खिलाफ निकालना और लोकों को बताना इस द्रस्टी से आज हम यह आपके सामने रख रहें वो बात में देंगे जो अपना यह है डीटेल्स लेकिन उसमें में मुद्दे होगे कि बेरुजगारी जो सबसे बड़ा मुद्दा है देश में और इसकी बात कभी बीजेपी की सरकार नहीं करती और न करने से आज वो हमेशा दस साल की तुलना करने का सोचते हैं और मुझे कभी कभी है ऐसा हसी आती है कि उन्होंने परसू पॉब्लिक सेक्टर्स की बात करके हम उन्होंने बदाया लेकिन ऐसा नहीं कौन सा बदाया कि जो पंडी जवरलाल नेरुजी के जमाने में हेल हम्टी बीएल बीएची एल ऐसे चीजे को यह उन्होंने कभी बताया नहीं वो कौन से हैं उनके जमाने में पॉब्लिक सेक्टर्स कितने लोकों को इंप्लॉमेंट मिला कितने लोकों को अच्छी नवकरी मिली यह उन्होंने और दूसरी बात यह तो रोजगारी एक दियात में भी रोजगारी कम हो रहे क्योंकि यह नरेगा का पैसा और रिलीज नहीं कर रहे हैं और हर स्टेट में डिस्किनमेशन हो रहा है जैसा कि करनाटक है आंद्रा है जहां भी बोलिये या तेलंगाना है केरला और करनाटक सभी ऐसे जो यहां पर जो नौन कॉंग्रेस नौन बीजेपी स्टेट्स जो है उनको निगलेट किया जा रहा है कहीं के भी वहां पर उनकी सरकार नहीं है वहां पर उन्होंने कुछ पैसा छोड़ते नहीं देते नहीं और बात में यह कहते हैं कि हमने तो रिलीज किया है वो खर्च नहीं हुआ ऐसा नहीं होता जब जब खर्च करते हैं उस वक्त अगर आप इमीडेटली पैसे देते फिर आगे का काम होता है लेकिन वो परपसली वो लोकों को काम नहीं देना और खर्च नहीं हो रहा यह बोलना यह बहुत बेड़ी साजी से यह बीजेबी के सब्सक्राइब और दूसरा नेर्व के जमाने की कंपेर करते हैं इंदरा गांधी जी के कंपेर प्राइस कैसे सुस्वक्त क्या थे वूद तो अज आप क्या कर रहे हैं वो महतो का है यूार रूलिंग टुडे इस इन्फलेशन को कंट्रोल करने के लिए आपने क्या कदम उठाया यह महतो का है ना कि आजादी के पेले क्या था फिर नेरU जी ने क्या किया इंद्राजी ने क्या किया राजी उने क्या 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 क्योंकि Congress को तो आप गालियां देते दें दो लेकिन यह में समझ्चा है मंगाई का आपने इसको जो उसको कंट्रोल करना था वह नहीं कियें और ऐसे हैं चंद यह पल्सेस यह आपकर कर सकते हैं तेल हैं आप अएसेंटिल कोमेडिटिस जितने भी होते हैं उसको कानून है कंट्रोल करने का लेकिन चंद ऐसे उनके लोग हैं कि उनके दोस्ति लोग है वो यहां पर अकर मांगा ही हो गई तो बार से इंपोर्ड करते हैं वह जहां के समंदर में रखते हैं तिल यहां के प्रैसेस राइंज नहीं होते जब प्राइसेस स्ञाइस होते हैं तब वह समंदर में रहने सुच जो पोर्ट पे लाते हैं पोर्ट पे लाने के बाद ही उसको टक्स लगेगा ऊब करते हैं याने ट्रीट बिग बिग जो जाज होते हैं उनको गोड़ाउन के तरफ ट्रीट करते हैं तो ऐसा भी फाइदा वो लोग अपने दोस्तों को करके देते हैं और तीसरा किसान किसान का हम ने बोल रहें किसान लोग तो दरना बेटे हैं और किसान लोग वहाँ पर एक साल तक बैठे उनकी कोई चिंता उन्होंने नहीं की और तीन काले कानून लाके उन्होंने फिर बाद में वापिस लिया तो इसका मतलब ये है कि समझदारी नहीं है और उससे किसानों को फसाया जा रहा है कि एक तरफ मैं MSP जादा करतूं बोले, मैं किसान की हामदानी दबल करूंगा बोले, कहां हैं वो सब और ये सब बाते पार्लमेंट में उसका उत्तर या उसके बारे में कुछ नहीं बोलते हैं ना बेरोज़कारी के बारे में बोलते हैं ना मांगाई के बारे में बोलते हैं ना किसानों के बारे में दूसरे चीज लाना जो इर्रेलेवेंट है और उसी के उपर वो भाशन उनका चलते रहता है तो ये किसान का मुद्दा भी ब यह अपना डबल हमदानी करने का वो कुछ भी नहीं है और ट्रैक्टर पर इसके जो अग्रिकल्चर एक्विप्मेंट से उनके उपर भी जीएस्टी लगाया गया और कि मधी की गयारंटी तो छोड़ो मोदी की गयारंटी बोड़ो यह गयारंटी लिखो ना जो आपने कहा कि मोदी की susceptible मैस्पी थी मैं नहीं कर सका यई नौक्रियां 22 करोड हर साल देना था मैं नहीं कर सका यह मोदी की जा deepest ना अब नएischerांटी निकले हैं तो यह जो है इसके बारे में और सामाजिक नहाएं देखिए सामाजिक नहाएं वो बहुत बोलते हैं मैं प्रसिडेंट आफ इंडिया से लुकाश को बनाया से दुल ट्राइब को बनाया मैं फलानों को बनाया और यह इंपॉर्ट नहीं यह तो बंते रहते हैं तुमारे पार्टी की पॉलिसी रहती हमने भी बनाया हमने तो ऐसे अईसे नहताओं को से लुकाश के प्रसिडेंट बनाया जो इंटरनाशनली फेमस थे आइए यह नहीं क पड़े लिखे लोकों को और अच्छे इंटरनाशनली फेमस जर्नेलिस्ट थे फिर अम्बैसिटर थे फिर वाइस प्रेसिडेंट बने फिर उसके बाद में वो प्रेसिडेंट अफ इंडिया बने वो सडुकास थे तो यह बाते उन्होंने वहां बोलना बावा साब लेकिन आत्मी को रोजगार देना इसकी बात आप करना चाहिए इसके लिए आम बूलते और सामाजी क्नाय कि उस्वक्त मिलता है हर कि चीज में आप लोग भागी दारी देना चाहिए लिए पब्लिक सेक्टर्स क्यों इंसिस्ट कर रहे हैं पब्लिक सेक्टर्स अगर ज्या तो उसमें इंप्लॉमेंट ज्यादा मिलता है और यसी इस्टी वोबीसी का वहां पर एक परसेंटेज जो मिलता है पर्मनेंट मिलता है वो इधर इधर भागने की जो कॉन्ट्राक्ट जॉब करना डेली वेज़स करना यह सब उसको स्थिरता नहीं देती और खास करके उनक को इक स्टाबिलिटी वी नैमीलती तो इसलिए हम चाहते थे कि नौकरी दिए गॉवर्मेंट शेर्वनेंट में काहरी दिए पॉबलीक सेक्टर शूम्यश्यौ फ्रव्समें प्ड़ियो और इगर स्माल स्केल इंड deviation उसमें इन्वाल करना है तो उंको इस्टाब्लिश करके उनके हाथ में देऊ जैसे आप करडोर उपे बड़े-बड़े कार्परेट को देते हैं, थाउजंड सब क्रोस लोन देते हैं, क्यों नहीं इनको जितना उनके धंदे के लिए, उनके काम के लिए पांच-दस करोड होना है, तो देखकर आप उनको भाषा अच्छी है, और हिंदी में सब कुछ बोलके हम निप्टा लेंगे, तो उससे आर्थिक परिस्तिती भी बढ़ती नहीं, उसके इंफ्लेशन भी कम नहीं होता, उससे एंप्लामेंट भी ज्यादा नहीं होता, तो यह और पांचवा पॉइंट है, लोग तंत्र पे ख एक तो अब डरा डरा के दमका के इलोक्टरल बॉन्ड भी पैसा भी आप उसुल कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज के पास, हमने नहीं पूछा, तुमने चावी फिराते हो पीछे, वो आगया आके देते हैं, वो सब छोड़ के, हमने किसी को पूछाना, किसी को तंग नहीं, तं के सुनता नहीं, तो विजिलन्स को उसको रिपोर्ट करा, ऐसा तंग करके अपने पाहस लेते हैं, और एलोक्टरल बॉन्ड का भी उन्होंने इतना, फिर इससे पहले दस साल पहले, अगर उनके आडेलोजी पे ही है, पिर इतने पैसे क्यों नहीं जमा होते थे, अब क्यों जमा है, तो यह इंडिरेक्टली हराश्मेंट प्रेशराइज करके आप एलेक्शन में पैसा ले रहे हैं, और यह पैसा डेमोक्रसी को खतम करने के लिए यूज कर रहे हैं, 411 MLS को 10 साल में उन्होंने अपने तरफ लिया, आप मैं यह नहीं कहता, कितना पैसा दे के खरीदे, क्या करे वो ने, लेकिन आपको तो मालूम है, कितने सरकारे हमारे इलेक्टेड थे, जैसा कि मद्यपरदेश, करनाटक, मनीपूर, गोवा, उत्राखंड, यह सब आप जा है, एक डेमोकरसी को खतम करना उनका काम है, और जो लीडर बोलता है, उसको एक फैट, मेरे को परसु मोधी जी के बाशन में, कुछ बाशन किये हैं, तो मेरे को 4-5 कॉल्स आ है, कोई ऐसी गंदी गाल्या दिया, ऐसी दिया, तो महीं यहां पर कहां पर हमने पॉलिस स्टेशन में रेजिस्टर करवाया है, जो किससे, वह देखिएंगे, इससे पहले भी तुगलक पॉलिस स्टेशन में करवाया था, इससे पहले महीं वहाँ दो-चार महणे रह जा था, सब्सक्राइब करवाया अपने बैंगलोर में करवाया सदाशिव नगर कितना क्यों अरे आप भैस करो आपकी भैस के ओपर लोकों को कन्विन्स करो ऐसा लोकों को लगा के डरा के हमको कमजोर करना चाहते हैं तो मैं तो हम कमजोर कांग्रेस वाले भी होने वाले नहीं मैं भी होने वाला नहीं मैं तो इतनी कठिना ही देखके एक ही घर में मेरे मेरे बाप एक बचे ते महीं एक बच्छा दोई मिलके आप 83 तक मैं आया हूँ एच और 53 साल से मैं पॉलिटिक्स में हूँ, एक एलेक्शन भी मेरी गई नहीं थी, परसु एक छोड़के, लेकिन मेरे को भी इंडारेक्ली गाल्या देना, डिफेम करना, सोशल मेडिया में डालना, ये कर रहे हैं, करने दो, उनका काम है कि एक अगर सरुलकाश का ओ भी जिसके पीछे कोई भी नहीं है, ऐसे आदमी को अगर ओ डिफेम करना चाहते हैं, और एक तिरपन साल में एक कलंक नहीं है, मैं 20 साल वहां मिनिस्टर था, 10 साल यहां मिनिस्टर और 8 साल अपोजिशन लीडर, वहां भी अपोजिशन लीडर 18 साल था, तो कोई मेरे तरफ उंगली उठा के भी नहीं बोल, अब यह लोग डराने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक हैं, डराने दो, वह बात में की बात है, हम देखिंगे, कि हम सिंपती नहीं चाहते हैं, हम इसे हैं, वह इसे हैं, इसलिए, हम तो यह चाहते हैं, कि जनता की भलाई के लिए इनों जो काम करना चाहिए, वो काम नहीं हुआ, इसलिए यह हमारा ब्लैक पेपर हम आपको प्रेजेंट करें, और दूसरा, हर ED, CBI, यह लगाते हैं, देखिए हमारे क्या हुआ, उन्होंने जार्खन के सरकार को खतम करने का सोचा, क्या हुआ, उल्टा हमारे को, जहां हमारे को चबेचालिस थे, वो 48 हो गए, फिर एक आदमी बिमार था, प्रेजेंट 47 हो गए, क्यों करना यह एक्सपरिमेंट, जब मजबूत सरकार है, उसको किराना, डराना, फिर उनको अलक रखना, यह चीजें वो करके आगे आना चाहते हैं, और कि हमको जंता का सपोर्ट है, जंता का सपोर्ट का है, अगर जंता का सपोर्ट होता, तो पूरे देश में Chief Minister तुमारी होते थे, यह गिरा गिरा के Chief Minister नहीं बना सकते थे, है और यहां से जो कांग्रेस वालों को अपने ले रहे हैं लेकर जो सरकारे बना रहे है और उनीmal कामिया दिला इंगे के रोजी को इंद्रा जी को सुनया जी को रहो जो जौर अपने पाद्यात्रा कर रहें उनौं कर नों राहूल जी- हर ज Fachin, जा रहे हैं तो भी उसके ऊपर ठीका राजा क्या राजा क्या राजसभा में थे हैं कल बोले हूं और क्या उनकी क्या वहाँ गलती अरे ठीक है वही तुम लोगसभा मेंबर है उन्हों बोलो उन्हों जब आते हैं तो यह जो स्टैंडर्ड है एक प्राइम मिनिस्टर स्टेट्समेंड के जैसे अपना आगे का विजन देना उन्होंने क्या किया वो बोलना वो छोड़के मैं और पांच साल आऊंगा मैं वो करूंगा यह करूंगा यह तो बोल रहा है लेकिन मेरा यही है कि पिछले आपने के करतूत क्या है आज के करतूत क्या है इसमें हम सब दिये हैं और जो यह डिवाइड देश को डिवाइड करने की वाद सौथ और नौर्थ का डिवाइड कर उन्होंने बोला अरे भाई साहब बोधी जी आप जब चीप मिनिस्टर थे गुजणात के आपने पूचा केंदर सरकार उस वक्त के यूपीय गवर्मेंट को कि 50% टैक्स स्टेट को मिलना चाहिए और उन्होंने ये भी कहा टैक्स नहीं देना चाहिए अगर हमको नहीं मिलता ये भी उदार्ण उन्होंने दिया 48,600 क्रोर्स मैं टैक्स देता हूँ गुजरात और मेरे को 2.5% वापिस मिलता है फिर ये डिवाइड की बात हो गही नहीं यह लोग अगर दूसरे पार्टी के लोग बात कर रहे है तो आपने तो खुद बोला चीपमिस्टरो की और वही बात अगर दूसरा बोलता है वह देश द्रोई होता है वह देश तोड़ने की बात करता हूँ तुम क्या करे तुम तो देश तोडने की बात हमेशा करते हैं, दंगे करवाएं पीछे, लोगों को भड़का है, ऐसे ऐसे भाशन करके भड़का है, पूछो मत, और वही आत्मी आज ये कहता है, कि साउथ नौर्थ की जगडा कर रहे हैं, देश को तोडना चाहते हैं, तुम कोन सी बात किय जब चीफ मिनिस्टर थे, तो वो उनको देखना चाहिए, और गवर्नर तो ऐसे बने हैं, कि स्ट्रेट के डिक्टेटर्स, वो जो कहिते हैं, वही होना, कहीं भी गवर्नर्स को इनों ने बिठाया है, तो वहां सरकार को डिस्ट्वाइ करने के लिए बिठाया, जहां बीज सरकार है, कौपरेट करो, जा नहीं है, उसको फाइल स्वापिस में जो पेंडिंग रखो, यह सब है, इसमें, मैं ज्यादा आपको यहां पर और भी कुछ नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन जो कुछ हम मैंने आपके सामने रखा है, और इसमें पूरा डीटेल भी आप देख स लक्तने और आखरी में एक ही बात करूंगा कि है, कॉंग्रेश पार्टी महत्मा गाण्दी जी पार्टी है, उससे स्वतंत्रा संग्राम में बारत को करके, बारत को 200 वर्षयों को, 200 वर्षयों के प्रिटिश अन्याय से निकाला, और 2024 में हम भारत को भाजपा केशल अन्या गटबंधन से और नाय प्रदान करेंगे और काम करते रहेंगे भारत के लोकों को हमने पहले भी जो वाइदा किया है वो वाइदे हम निभाएंगे जैसा कि राइट टूर राइट टू एजुकेशन राइट टू फूट यह सब कानून हमने बनाया तो उन्हों कहें कि यह स्लोकों को फ्री दे रहा अरे वह हम भी दे रहे थे उसका रेटी था तीन रुप है उसके बाद हर स्टेट ने कहीं मुवद किया कोई अलग है लेकिन इनों ने इतने जोर से बोलते हैं कि दूसरे समझे कि क्या सच बोल रहा है लेकिन यह आकड़े अगर आप देखेंगे यह खर्चा अगर आप देखेंगे तो वह आपको मालू होगा धन्यवाद